नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे राजस्थान रॉयल्स की टीम हारी नहीं है बल्कि हराया गया है। जी हां, आपको बता दें, फाइनल मुकाबले में ही आज एक बहुत बड़ी बेईमानी हुई है और जिसने भी इस बेईमानी को देखा, इस जिंदा दिली बेईमानी को देखकर हर कोई दोस्तों सहम गया है और किसी को समझ में नहीं आ रहा कि इस फाइनल मुकाबले में अंपायर ने इतनी बड़ी बेईमानी कैसी करा दी है। और कहा जा रहा है दोस्तों कि ये मुकाबला दोबारा कराया जाएगा क्योंकि इस मैच में बहुत बड़ी बेईमानी हुई है। इसलिए आप सभी हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आज एक बहुत बड़ी बेईमानी हुई है और कैसे इसके बाद दोस्तों सभी का गुस्सा फूटा है। जी हां, आपको बता दें, आज बेईमानी तब हुई जब दोस्तों हार्दिक पांड्या गेंदबाजी करा रहे थे और बल्लेबाजी कर रहे थे Sanju Samson. कैसे ये बेईमानी हुई और कैसे पूरा मैच वहीं से पलट गया और उसके बाद भी अंपायर ने कुछ ऐसे डिसीजन दिए जिसे देखने के बाद हर कोई हैरान रह गया और सबको समझ में आ गया कि ऐसा लगता है कि अंपायर ने जानबूझ करके गुजरात टाइटंस को इस मुकाबले को जिता दिया है। जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। जी हाँ, राजस्थान रॉयल्स और गुजरात टाइटंस के बीच में आज मुकाबला खेला गया और दोस्तों ये मुकाबला उस तरह का नहीं रहा जिस तरह की उम्मीद थी, क्योंकि राजस्थान की टीम लगभग 200 रन बनाने के लिए जानी जाती है, लेकिन आज राजस्थान की टीम ने ऐसा कुछ भी नहीं किया। आपको जानकर हैरानी होगी कि आज राजस्थान रॉयल्स की टीम की तरफ से दोस्तों यशस्वी जायसवाल और जॉस बटलर ओपनिंग करने के लिए आए थे। यशस्वी जायसवाल ने 16 गेंदों पर सिर्फ और सिर्फ 22 रन बनाया और बहुत जल्द आउट हो गए। तो वहीं जॉस बटलर ने 35 गेंदों पर उनतालीस रनों की पारी जरूर खेली, लेकिन ये पारी स्लो भी थी और बड़ी पारी में तब्दील ना कर सके जॉस बटलर। इसके अलावा Sanju Samson दोस्तों इनके साथ आज बेईमानी हुई है और इन्होंने 11 गेंदों पर 14 रन जरूर बनाया, लेकिन कप्तान साहब अपनी पारी को बड़ी पारी में तब्दील ना कर सके और यहीं पर ही बेईमानी हुई है। आपको बता दें, जिस बॉल पर Sanju Samson आउट हुए थे वो बॉल दरअसल नो बॉल थी। हार्दिक पांड्या का पैर लाइन से बहुत ज़्यादा आगे था, लेकिन अंपायर ने इस पर ध्यान ही नहीं दिया। थर्ड अंपायर ने देखा जरूर था, लेकिन थर्ड अंपायर ने भी किस वजह से यहाँ पर ध्यान नहीं दिया, ये भी अभी चर्चा का विषय बना हुआ है। अब इसके बाद अंपायरिंग पर भी सवाल उठने लग गए हैं और कहा जा रहा है कि अंपायर ने जानबूझ करके Sanju Samson को आउट दे दिया। इसके अलावा देवदत्त पडिक्कल ने आज सिर्फ दो रन बनाया। वहीं सिमरन हेटमायर जिस गेंद पर आउट हुए हैं वहां पर कहा जा रहा है कि वो गेंद भी दरअसल नो बॉल थी और इन्होंने भी बारह गेंदों पर ग्यारह रनों की पारी जरूर खेली, लेकिन ये भी नो बॉल पर आउट हुए और इसके बाद पूरी तरह से सनसनी मच गई है। इसके अलावा कोई बल्लेबाज ज़्यादा कुछ खास कर ना सका। रियान पराग पंद्रह रन बनाकर आउट हो गए। आर अश्विन ने सिर्फ छह रन बनाया। तो कुल मिलाकर राजस्थान की टीम ने एक सौ तीस रन बनाया। अब इसके बाद गुजरात टाइटंस की टीम को सिर्फ एक सौ इकतीस रन बनाना था। शुरुआत अच्छी नहीं हुई, रिद्धिमान शाह सिर्फ पांच रन बनाकर आउट हो गए, लेकिन शुभमन गिल ने तिरालीस गेंदों पर ही पैंतालीस रन जड़ दिया। मैथ्यू वेड ने आठ रनों की पारी खेली, तो वहीं हार्दिक पांड्या ने भी तीस गेंदों पर ही चौंतीस रन जड़ दिया। इसके अलावा डेविड मिलर ने उन्नीस गेंदों पर बत्तीस रन जड़ दिया। तो देखते ही देखते मुकाबला दोस्तों गुजरात टाइटंस ने अपने नाम कर लिया है, लेकिन Sanju Samson का भी ये मानना है कि इस मुकाबले में बेईमानी हुई है और उन्होंने मैच के बाद सीधे अंपायर पर गुस्सा निकाला है और उनका मानना है कि ये मुकाबला हर हाल में दोबारा होना चाहिए और जिस तरह से इस मैच में बेईमानी हुई है ये मैच बिल्कुल भी फेयर नहीं रहा है। तो क्या आपको लगता है कि ये मुकाबला फाइनल मुकाबला एक बार फिर से दोबारा होना चाहिए? कमेंट करके जरूर बताना, साथ ही वीडियो को लाइक करके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।